StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो दोस्तों, studyiq के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। I am Chandan Sharma, your faculty, और आज हम एक इंपॉर्टेंट बात डिस्कस करने जा रहे हैं। आप सभी UPSC की तैयारी कर रहे हैं और सबने संकल्प लिया है कि इस नए साल में UPSC को इस तरह से हम तैयार करेंगे that we come out of this journey with flying colours and get selected in this exam. और सिर्फ सिलेक्शन नहीं बल्कि हम इस एग्जाम में एक टॉपर बनना चाहते हैं, यानी कि टॉप 10, टॉप 20 में रैंक आए, जिससे कि लबसना के दर्शन हमें हो और वहाँ पर हमें हमारी मर्जी की सर्विसेज और मर्जी का कैडर भी मिल जाए। ठीक है, तो यहाँ पर टॉपर कैसे बना जाए या कैसे UPSC में टॉपर की तरह प्रिपेयर किया जाए, इसको हम डिस्कस करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें समझनी ये ज़रूरी है कि एक्चुअली जितने टॉपर्स अब तक हम देखते हैं, चाहे हम टीना दाबी की बात करें, अनुदीप दुरीशेट्टी की बात करें, शुभम कुमार की बात करें, सृष्टि देशमुख की बात करें, या फिर ऐसे बहुत से लोग हैं, what makes them topper, right? तो ये टॉपर बनते कैसे हैं? इसके पीछे दोस्तों जवाब है, it is the mindset, right? Robert Clive या फिर धीरूभाई अंबानी क्या क्लर्क थे, और क्लर्क से ये उठकर आज इनका परिवार, मतलब धीरूभाई अंबानी की एग्जांपल है तो you know very well कि where Ambanis are, one of the most powerful family, right? Mukesh Ambani, you know how powerful he is, right? तो बहुत नीचे से इन्होंने काम करना स्टार्ट किया और बहुत ऊपर तक इन्होंने राइज किया। तो क्या चीज़ थी जिन्होंने इन्हें बाकी भीड़ से अलग किया? It was the mindset. Same thing applies to UPSC aspirants as well. लेकिन अब सवाल ये बनता है कि इस माइंडसेट को कैसे डेवलप किया जा सकता है, या माइंडसेट डेवलप किया जा भी सकता है, या फिर ये basically you are, this is something that you are born with, right? तो इसका जवाब दोस्तों ये है कि आपके लिए खुशखबरी है कि माइंडसेट को एक्चुअली आप नर्चर कर सकते हैं, इसको डेवलप किया जा सकता है। हो सकता है कि इनिशियली प्रिपरेशन के टाइम पर आप बड़े ही दब्बू किस्म के इंसान हो कि बहुत जल्दी डर जाते हो, सिलेबस को देखकर आप ओवरवेल्म हो जाते हो कि ओ माय गॉड इतना बड़ा सिलेबस कौन करेगा, राइट? कौन सी सारी बुक्स में फॉलो करो, यूट्यूब पे वो कह रहे थे ये करो, ये कह रहे हैं वो करो, राइट? ये न्यूज़पेपर, वो न्यूज़पेपर, ये मैगजीन, वो मैगजीन, क्या क्या नहीं होता, राइट? तो माइंडसेट आप नर्चर अगर करेंगे तो उससे आप ये सारे डायलेमा से बाहर निकलकर एक्चुअली अपनी तैयारी और अपनी पोटेंशियल को स्ट्रीमलाइन कर सकते हैं। तो इस माइंडसेट को डेवलप करने के लिए देर आर सर्टन स्टेप्स, ठीक है। सबसे पहले तो देखो एक अच्छा माइंडसेट, जैसे आपने वो कहावत सुनी होगी कि आपको अपने थॉट्स के ऊपर कंट्रोल रखना चाहिए, क्योंकि आपके थॉट्स ही हैं जो आपके एक्शंस बनते हैं, आपके एक्शंस या आपकी हैबिट बन जाते हैं। एक्चुअली थॉट्स जो हैं वो वर्ड्स बनते हैं, words then translate into actions and actions into habit, habit turns into character. तो हमारे माइंडसेट की डेवलपमेंट में भी यही प्रोसेस चलता है। सबसे पहले जो हम सोच हमारी है हमें उसको सही करना है, इस सोच से, ठीक है, फिर हम एक्शन सही करते हैं और इस एक्शन से फिर फर्दर हमारा माइंडसेट डेवलप होता है जिससे कि हम टॉपर बन सकते हैं। तो उस केस में एक हेल्दी डिसिप्लिन रूटीन रखना बहुत ज़रूरी है। एंड डिसिप्लिन रूटीन का मतलब है कि चाहे कुछ चीज़ें कठिन क्यों ना हो, फिर भी उन्हें करना है, ये एक्सेप्ट करके चलें, ठीक है। Secondly, you have to streamline your resources. This is very important to develop a mindset like a topper. Topper कभी भी आप रिकॉर्ड निकाल लीजिए पूरा, आस्क एनी टॉपर, ठीक है। पर्सनली भी अगर आप किसी को मिलते हैं या आपने किसी की इंटरव्यू देखी है, you know, you should know that कोई भी टॉपर इसलिए टॉपर नहीं बना क्योंकि उसने दस दस बीस बीस किताबें पढ़ रखी थी, राइट। वो टॉपर इसलिए बना क्योंकि उसके रिसोर्सेज वो लिमिटेड थे, उन लिमिटेड रिसोर्सेज को उसने मैक्सिमम टाइम्स रिवाइज किया, पढ़ा, राइट। ये मैटर नहीं करता कि आप कितनी किताबें पढ़ के जा रहे हैं, मैटर ये करता है कि किताबों में जो लिखा है वो आपको कितना समझ में आया है और उस समझे हुए को कितना आप रिकॉल कर पाते हैं, right. So this is important to understand कि कैसे, right, you can streamline your resources. इसी के साथ साथ सबसे बड़ी गलती जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स करते हैं कि देखो इनका डिसिप्लिन रूटीन भी बन जाता है, right, they also know how to streamline the books, लेकिन एक बड़ी गलती ये हो जाती है कि ये एग्जाम की नेचर को नहीं समझ पाते, ठीक है। बुक्स में दी गई चीज़ों को समझ तो लेते हैं, लेकिन आंसर में कैसे यूज़ करना है, एमसीक्यू में कैसे यूज़ करना है, ये नहीं समझ में आ पाता। और ये तभी समझ लगता है अगर आपको UPSC एग्जाम की नेचर के बारे में पता हो कि ये एग्जाम इस कमीशन की डिमांड एक्चुअली क्या है। और डिमांड कुछ बहुत बड़ी नहीं है दोस्तों, UPSC की कोई बहुत ज़्यादा अपेक्षाएं आपसे सच में नहीं है। वो केवल इतना चाहते हैं कि भारत के सबसे जागरूक नागरिक वो इस एग्जाम में बैठें, उनकी जागरूकता का हम आंकलन करें और जिसमें प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेबिलिटी और प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच है उसका हम चयन कर लें। आप जानते हैं कि IAS ऑफिसर्स को पॉलिटिकल लीडर्स के साथ काफ़ी ज़्यादा डील करना पड़ता है, तो वहाँ पर जस्ट इमेजिन कि आप किसी पॉलिटिकल लीडर के साथ बात कर रहे हैं, आपको भली भांति पता है कि पॉलिटिकल लीडर्स जनरली अलग अलग बैकग्राउंड से होते हैं, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमेशा आपको कोई बहुत इंटेलेक्चुअल लीडर मिलेगा। आपको एक लेमैन लीडर मिल सकता है कि जो बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा तो नहीं है, लेकिन लोगों की समस्याओं को समझता है, उनको समाधान निकालना चाहता है। अब आपने कोई कॉम्प्लिकेटेड इशू उन्हें समझाना है तो बहुत ज़्यादा लंबी रामकथा बताएंगे, वहां पर उसको कुछ समझ नहीं लगेगा, वो कहेगा इसकी ट्रांसफर कर दो, किसने बना दिया इसको IAS. तो यहाँ पर यही डिमांड है, एग्जाम में भी लंबी लंबी डेप्थ नहीं चाहिए होती, ठीक है, डेप्थ जो है यहां पर होनी चाहिए, at the back of your mind आपके दिमाग में पूरी कहानी होनी चाहिए, फ्रंट ऑफ द माइंड में आप में ये कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि एक कॉम्प्लिकेटेड चीज को सिंप्लीफाई करके हम कैसे लिख सकें। सिंप्लीफिकेशन इज द की. इस बात को आज नोट कर लो, इस बात को आज समझ लो कि अगर आपने सिंप्लीफिकेशन को समझ लिया कि कैसे अलग अलग चीज़ों को, डिफिकल्ट चीज़ों को हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, वही इस पेपर की डिमांड है।
डेढ़ सौ और ढाई सौ शब्दों में कहा जाता है पेपर के आंसर लिखने का इन द मेंस. क्यों? क्योंकि कमीशन को भी पता है कि आप बहुत कुछ पढ़ रखे हैं, लेंथी आंसर लिखना ज़्यादा आसान होता है। उस लेंथी आंसर की चीज़ों को, एस्पेक्ट्स को डेढ़ सौ ढाई सौ शब्दों में कंप्रेस करके लिखना, टू दी पॉइंट लिखना, वो मुश्किल होता है। और वो सिर्फ वही व्यक्ति लिख सकता है जिसके विचारों में स्पष्टता हो, जिसने बहुत ही क्लियरली चीज़ों को अंडरस्टैंड कर रखा हो। This is the nature of exam. और एमसीक्यूज में उन मुद्दों को, उन फैक्ट्स के ऊपर फोकस किया जाता है जो जनरली एक आम व्यक्ति कहीं ना कहीं या तो इग्नोर कर देता है, या फिर ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जहां पर आपकी कॉमन सेंस को टेस्ट किया जाता है। तो बहुत बार ऐसा होता है कि व्यक्ति और हम लोग अपनी कॉमन सेंस का ही इस्तेमाल नहीं करते, राइट। तो कॉमन सेंस का एग्जाम ये ज़्यादा है और कॉमन सेंस को हम थोड़ा सा बिल्डअप भी कर सकते हैं बाय रीडिंग डिफरेंट थिंग्स, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं कि बहुत सारी, कि मैं किताबों को स्ट्रीमलाइन करने के लिए कह रहा हूँ तो आप किताबें पढ़ना बंद कर दें। किताबें पढ़नी है, लिमिटेड पढ़नी है, राइट, और फोकस करना है चीज़ों के ऊपर जो मुद्दे वहां पर डिस्कस किए गए हैं। एंड सबसे ज़रूरी चीज़, एक टॉपर का माइंडसेट तब बनता है कि एग्जाम की नेचर को भी समझने से पहले आप खुद को समझें। बहुत से लोग खुद को नहीं समझते। आपको अपनी स्ट्रेंथ वीकनेस पता होनी चाहिए ताकि अपनी वीकनेस पर आप काम कर सकें और जो स्ट्रेंथ है, राइट, उसको और ज़्यादा निखारें, और ज़्यादा पॉलिश करें और शोकेस करें, राइट। रोडीज़ का ऑडिशन तो आप सभी ने देखा होगा, हालांकि UPSC की इंटरव्यू वैसे बिल्कुल नहीं होती, राइट। वहाँ पर कभी ऐसे मत एक्सपेक्ट करना कि UPSC में रघु एंड राजीव आपसे इंटरव्यू ले रहे हैं और वो मतलब वो सब टास्क करा रहे हैं, उस तरह की लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। बट येस, वहाँ पर आप समझ सकते हो कि जब भी कोई वहाँ पर जाता है, ठीक है, तो वो देखना चाहते हैं कि इसमें क्या स्ट्रेंथ है, ठीक है। तो आपकी जो स्ट्रेंथ का शोकेस है ना, वो right from pre point of view से स्टार्ट हो जाता है, प्रिपरेशन से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। आपका कोई एक सब्जेक्ट अगर स्ट्रांग है, राइट, तो उसमें अच्छा परफॉर्म करो, प्रीलिम्स के एमसीक्यूज उनको टारगेट करो, जब क्वेश्चन आएगा उसको टारगेट करो, राइट। मेंस में, right, if you are really good in you know, कोई क्वेश्चन आए हैं, दस क्वेश्चन आए हैं, उनमें से चार क्वेश्चंस के ऊपर आपको बहुत अच्छी नॉलेज है, तो उनका अच्छा आंसर लिखो, ठीक है, ताकि वो कुछ ऐसे क्वेश्चन हो जिसमें से दस में से आठ साढ़े आठ नंबर आप ले पाएँ, पंद्रह में से साढ़े बारह तेरह नंबर ले पाएँ, ठीक है। बाकी कई क्वेश्चंस में एवरेज you know पाँच जो होते हैं ना, पाँच छः सात ये एवरेज होते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस में भी अगर हमारे सात आठ साढ़े आठ आ गए आउट ऑफ टेन, तो काफ़ी आगे हमें रेस में पहुंचा दिया जाता है। तो खुद को समझना बड़ा ज़रूरी है, किस टाइम पर आप विचलित होते हैं, ठीक है, आपको दिन में पढ़ने की आदत है कि रात में आप बेटर परफॉर्म कर पाते हैं, ये सारी चीज़ें समझनी बड़ी ज़रूरी हैं, तभी आप खुद को अपनी बेस्ट पोटेंशियल को यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये UPSC एक सेल्फ एक्सप्लोरेशन की भी जर्नी है। अब इसमें ऐसा है कि इस जर्नी में खुद को समझने के लिए और इस एग्जाम के अलग अलग पहलुओं को अच्छे से केटर करने के लिए मेंटरशिप और गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है। ये मेंटर देखो दोस्तों कोई भी हो सकता है, आपका कोई फ्रेंड हो सकता है, राइट। ज़्यादातर फ्रेंड्स देखो वो हमारी तरक्की से जलते हैं, वो थ्री इडियट वाली फिलोसफी चलती है। बट अगर कोई अच्छा फ्रेंड है और उसे इस एग्जाम की काफ़ी नॉलेज है तो येस, ही और she can be your mentor. आपके पेरेंट्स हो सकते हैं जिन्होंने शायद सर्विसेज में क्लियर कर रखा हो अपने टाइम पर, तो वो समझते हैं कि एग्जाम कितना डिफिकल्ट है, कैसी साइकोलॉजी हो जाती है बच्चे की, तो वो भी काफ़ी कुछ गाइड कर सकते हैं। आपका कोई कज़न हो सकता है, right, so on and so forth. या फिर आप अगर कोचिंग सेंटर ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर आपके फैकल्टीज, राइट, या फिर आजकल जैसे studyiq में हमारा P2I बैच, वहाँ पर हम मेंटोर्स देते हैं ऑलरेडी, ठीक है, तो वो भी आपके गाइड्स बन सकते हैं जो आपको टाइम टू टाइम बताएंगे कि how you can address your issues and how you can cater to the demand of the exam, right. तो एक अच्छी मेंटरशिप, गाइडेंस और एक सही प्लान बड़ा ज़रूरी है इस एग्जाम में टॉप करने के लिए, ठीक है। माइंडसेट के साथ साथ, खुद को समझने के साथ साथ ये चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं। और ये मेंटोर्स, गाइड्स, ये actually they will help you to develop that mindset as well. Mentor की मदद से आप सिलेबस के अलग अलग पहलू को बेटर समझ पाते हैं। सिलेबस सबके सामने अवेलेबल है, ठीक है, it's just one click away. Internet पे सर्च करो UPSC सिलेबस मिल जाएगा, लेकिन उस सिलेबस को या तो हम पढ़ते नहीं है, पढ़ते हैं तो समझते नहीं हैं, और समझते हैं तो उसके बेसिस पे हमें चीज़ों को अप्रोच कैसे करना है उसके बारे में नहीं पता लगता। तो एक गाइड, एक अच्छे फैकल्टी और मेंटोर से ये सारे पहलू पता लग जाते हैं, जिससे हमारी सिलेबस और हमारी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी हो जाती है, स्ट्रीमलाइन हो जाती है। बुक्स एंड मटेरियल्स, ये बहुत बड़ा एक क्रिटिकल इशू है आज की डेट में। देखो, इन्फॉर्मेशन एज का ज़माना है, तो इतना मटेरियल का भंडार है that is actually confusing you guys, ठीक है। बहुत एस्पिरेंट्स दुखी होके कई बार मिलते हैं और वो यही कहते हैं कि हमें समझ ही नहीं आ रहा कि कौन सी बुक फॉलो करें, वो कह रहे हैं वो बुक, ये बुक, ये बुक, ठीक है। इन you know जब हमारी P2I की क्लासेस स्टार्ट भी होती हैं तो इन बच्चों ने खुद से क्लासेस को ज्वाइन करने से पहले काफ़ी हाथ पैर मारे होते हैं, और आई रियलाइज कि उन्होंने एक्चुअली बुक्स इकट्ठी कर लेते हैं लेकिन पढ़ते नहीं हैं, या फिर इतनी बुक्स इकट्ठी हो जाती हैं कि सही से कुछ भी नहीं पढ़ा जाता उनसे, right. It is only after joining P2I when they know अच्छा एग्जाम की तो ये डिमांड थी, अच्छा इसके लिए तो एक ही बुक से काम चला जाएगा। And in some cases books ज़रूरी होती भी नहीं है। ये बात मेरी बहुत रेडिकल आपको लग सकती है कि ये क्या सर ने कह दिया कि बुक नहीं ज़रूरी होती। ऑब्वियसली यार, अगर आपके पास एक बहुत मोटी और बल्कि किताब है, लेट से एंथनी गिडन्स या हरलम्बस की बात कर लेते हैं जो सोशियोलॉजी के लिए पढ़ते हैं, ऑन द अदर हैंड उन किताबों में का उन किताबों का जो सार है और जितनी चीज़ें आपको 300 शब्द का आंसर लिखने के लिए चाहिए, 150 शब्द का आंसर लिखने के लिए चाहिए, अगर किसी ने आपको वो सिखा दी, एक समरी दे दी, तो फिर वो बुक पढ़ के क्या करोगे? बहुत से आप ask any topper, many of the toppers they haven't even touched those books. उन्होंने अपने कोचिंग नोट्स को फॉलो किया और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस को फॉलो किया। कोचिंग नोट्स से they understood different aspects and different topics, and answer writing practice से how to use that knowledge, how to use that those notes into the answers, उसकी ट्रेनिंग ली, उन्होंने उसको टॉपर बनाया, राइट। तो बुक्स की रैशनलाइजेशन बहुत ज़रूरी है। You don't need to have to go behind every book, every material which is coming in the market, right. ये आप एनालिसिस पैरालिसिस में फंस जाएंगे, वो नहीं करना, राइट। स्पेसिफिक इश्यूज कभी कभी आ जाते हैं, घर में शादी है, पढ़ नहीं पाए, बीमार पड़ गए, मोमेंटम ब्रेक हो गया, कैसे वापस आए, राइट। तो उसमें भी मेंटोर काफ़ी हेल्प कर सकता है, राइट। रिसेंटली किसी ने अप्रोच किया था कि दो हफ्ते से The person was ill, तो वो अपनी क्लासेस नहीं लगा पाया, तो क्या किया जाए, राइट। तो उनको बड़ा सिंपल सा सोल्यूशन दिया कि क्योंकि आप देखो ऑनलाइन बैच में हो, ठीक है, studyiq का जो P2I बैच है वो ऑनलाइन बैच है, तो उसमें आप मौजूद हो, तो देखो रिकॉर्डिंग्स तो हमेशा रहेंगी और उनको जितनी मर्जी बार आप देख सकते हो, ऐसा तो है नहीं कि हमने लिमिट लगा रखी है। तो अभी आपके पास क्या ऑप्शन है कि आप या तो नया कंपोनेंट, नया टॉपिक शुरू हो रहा है, वहां से लाइव स्टार्ट कर दो, so that you are in touch with the ongoing developments, ठीक है। अब जो छूट गया, हर दिन दो या ढाई घंटे निकाल के उसको भी आप कवर कर सकते हो, या फिर इस कंपोनेंट के पूरे होने के बाद, क्योंकि रिकॉर्डिंग तो आपके पास रहेगी, ठीक है, और तीस महीने तक रहेगी, because the validity of our P2I course is for you know thirty months, ढाई साल बनता ही है, तो आप उसको जब चाहे देख सकते हैं। तो अभी फ्लो में आप अपना कंप्लीट कर लीजिए, रिमेनिंग पोर्शन आप देख सकते हैं। मीनवाइल अगर लगता है फोमो हो रहा है, फियर ऑफ मिसिंग आउट, तो क्रक्स डॉक्यूमेंट भी हम देते हैं, हैंड रिटन नोट्स देते हैं। तो क्रक्स डॉक्यूमेंट जिसमें बेसिकली जो भी क्लास में पढ़ाया जाता है उसकी समरी होती है, उसको स्टडी कर लो, ठीक है। तो खुद से आपने क्रक्स डॉक्यूमेंट पढ़ लिया, फिर कंपोनेंट कंप्लीट होने के बाद दोबारा रिकॉर्डिंग देख ली अगर मिस हुई थी क्लास, तो उससे भी आपकी बात बन जाएगी, right. So this is the way how you can approach, या जो स्पेसिफिक इशू है वो मेंटोर गाइडेंस की मदद से एक सोल्यूशन निकल आता है, ठीक है। तो सोल्यूशन ओरिएंटेड चीज़ें रहती हैं, ठीक है, they help to develop a mindset, ठीक है। क्योंकि इनिशियली बच्चों का क्या होता है कि वो लगता है कि हाथ पैर मतलब फूल जाते हैं कि क्या करें, लेकिन एक टॉपर का माइंडसेट क्या होता है कि टॉपर हमेशा देखेगा कि इस प्रॉब्लम का समाधान मैं कैसे निकाल सकता हूँ, तो मेंटोर गाइड की मदद से वो समाधान की तरफ ध्यान ज़्यादा जाता है, राइट। फैकल्टी की हेल्प से, राइट, जैसे P2I में भी best faculties in the countries they are deployed, I am there, Shashank sir is there, Amit sir is there, right. मैं ठीक ठाक हूँ, राइट, बट बाकी लोग सच में बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं, they are really dedicated, right. So वहाँ पर इन द क्लासेस, ठीक है, मान लो आप यहाँ कोई और कोचिंग भी लगाते हो, ठीक है, तो वहाँ पर एक टॉपिक को या एक बुक को अप्रोच कैसे करना है उसके बारे में पता लगता है, ठीक है। कि जैसे फ्रीडम स्ट्रगल की मैं एग्जांपल देता हूँ, फ्रीडम स्ट्रगल में ऐसा है कि बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है ये, एक नॉवल की तरह भी आप फ्रीडम स्ट्रगल की कहानी पढ़ सकते हो, राइट। जैसे कि आपने एक गदर मूवी देखी, उसको एक मूवी की तरह देखा तो बड़ा मजा आया, बाहर निकले ओहो हो क्या बात है, मजा आ गया। लेकिन गदर वन की बात करूं मैं, शायद आपने वो देखी होगी, देखनी चाहिए अगर गदर टू देख चुके हो तो। और वहां पर आपसे पूछा जाए कि ये जो अमीषा पटेल थी ये किसी कॉन्वेंट में पढ़ती थी, उस कॉन्वेंट स्कूल का या कॉलेज का नाम क्या था, या अमीषा पटेल की मदर का नाम एक सीन में रिवील हुआ था, वो क्या नाम था अमीषा पटेल की मॉम का, राइट। ऐसे क्वेश्चन से पूछे जाते हैं तो आपको रियलाइज होता है कि यार हमने तो एंटरटेनमेंट के लिए देखा था, आप क्या पूछते जा रहे हो। लेकिन पेपर में इन ऐसी चीज़ों पर ध्यान देना पड़ता है। मैं ये नहीं कह रहा गदर मूवी पर ध्यान देना पड़ता है, बट फ्रीडम स्ट्रगल की जो कहानी पड़ी है उसमें इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पर ध्यान देना पड़ता है, एनालिटिकल एस्पेक्ट्स पर ध्यान देना पड़ता है। तो किसी भी टॉपिक और किसी भी बुक को अप्रोच कैसे करना है, क्या चीज़ें निकालनी है, क्या पॉइंटर्स निकालने हैं, फैकल्टी जब क्लास में समझाते हैं उससे बेटर पता लग पाता है। बहुत से बच्चों को लगता है कि ऑनलाइन में सब कुछ फ्री में मिलता है, बुक्स मार्केट में हैं तो हम कर लेंगे, लेकिन उन बुक्स को यूज़ कैसे करना है ये कौन बताएगा?
ऑनलाइन फ्री में मिलता है, ऑनलाइन जो फ्री में मिल रहा है दैट उसकी क्वालिटी आपको पता कब पता लगती है, जब दो तीन चार अटेम्प्ट में फेल होते हो ना, तब रियलाइज होता है। तो बेटर है कि लाइव क्लासेस, ठीक है, चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन, राइट, लाइव क्लासेस की हेल्प से आप अपनी प्रिपरेशन को ऑलरेडी सही डायरेक्शन में दें, ठीक है। एंड टॉपर जो होता है ना, वो यही चीज़ करता है, उसको ये पता होता है कि बुक में से निकालना क्या है, टॉपिक में से निकालना क्या है, अखबार में से निकालना क्या है। अखबार में भी कई बच्चे बीस बीस पच्चीस पच्चीस आर्टिकल्स पढ़ रहे हैं, हर अखबार में डेली बेसिस पे ना चार पांच आर्टिकल्स होते हैं काम के, उनको निकालना होता है, राइट। एंड रिमेनिंग जो करंट अफेयर्स हैं वो आजकल मंथली कंपाइलेशंस में आ रहे हैं, which we give in P two I batch as well, right. तो वो चीज़ आपकी हेल्प करती है, ठीक है। इसी के साथ साथ डेली बेसिस पे, राइट, uh, जैसे पी टू आई में we have association with selected and retired bureaucrats, तो वो टाइम टू टाइम ज्ञानवानी सेशंस लेते हैं। उन ज्ञानवानी सेशंस में वो अपने करियर के बारे में बताते हैं, इन सर्विसेज के बारे में बताते हैं, चैलेंजेस जो आते हैं और उन चैलेंजेस का रेजोल्यूशन कैसे होता है। तो वो चीज़ भी आपका एक माइंडसेट डेवलप करती है दैट येस यार, this is something that I aspire for and I have to prepare well, right, I have to prepare well. Along with that classes के अंदर जब चीज़ों को पढ़ रहे हो, ठीक है, उनको पढ़ते हुए आपको पूरा एम्फोसिस ये दिया जाता है कि इसमें सेंटी नहीं होना चीज़ों को लेकर, UPSC को ना रिलीजन नहीं बनाना, it's an exam, so treat it like an exam, ठीक है। तो इसमें एमसीक्यूज और आंसर कैसे लिखने हैं, फोकस इस पे होना चाहिए कि किताब पढ़ी, टॉपिक पढ़ा, एमसीक्यूज कैसे हो रहे हैं, आंसर कैसे हो रहे हैं, ये चीज़ होनी चाहिए। एंड ऑल इन ऑल जब आपको एक शेड्यूल दिया जाता है, प्लान आउट किया जाता है आपकी चीज़ों को, तो आप अपने टाइम की भी बेस्ट यूटिलाइजेशन कर पाते हो। जस्ट इमेजिन आप कोई काम करना शुरू करते हो, ठीक है, और उसमें आपको कोई डेडलाइन नहीं दी गई कि हाँ ये जब आपका मन करे आप कर सकते हो, तो ऑब्वियसली उसको करने की अप्रोच और आपका काफ़ी लैकाडेसिकल हो जाती है, ठीक है, आप सीरियसली नहीं करते उसको। लेकिन क्योंकि हमारे बैचेस में बहुत सिंसियरली हम पूरा का पूरा अप्रोच करते हैं, तो उससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है, ठीक है। और अगर आप खुद से भी प्रिपेयर कर रहे हैं तो मैं यही सलाह दूंगा कि प्लान करना है चीज़ों को, ठीक है। तो इसमें देखो मेंटोर की मदद से सिलेबस को जब हम समझते हैं तो हम प्रिसाइज होते हैं, हम बहुत ज़्यादा फैलते नहीं हैं, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा फैलना भी एक कारण है जिसकी वजह से बच्चे पथभ्रष्ट हो जाते हैं। वन ऑफ द स्टूडेंट, ठीक है, अभी उन्होंने बैच में एनरोल नहीं किया था, राइट, बट उनको बड़ा, उनके सवाल बड़े अजीब से आ रहे थे कि ये टॉपिक्स कहाँ से पढ़ूँ, कि जैसे महाराजा रंजीत सिंह की रानियों के बारे में जानना चाहते थे वो, राइट, मिसल क्या होते हैं जानना चाहते थे। ये पंजाब और सिख हिस्ट्री से रिलेटेड वो कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको बहुत ज़्यादा डिटेल में पंजाब पीसीएस के लिए भी नहीं किया जाता। महाराजा रंजीत सिंह इज इंपॉर्टेंट, उनकी रानियों के जान के वो इतना है ही नहीं ज़रूरी, राइट। तो ये पता होना चाहिए कि किस चीज़ पर फोकस करना है, किस पर नहीं करना, और डिविएट नहीं होना। पीएचडी आप सिलेक्ट होने के बाद भी कर सकते हैं, अभी इट्स इंपॉर्टेंट कि आप एग्जाम में इसको क्रैक करें, राइट। तो इसमें क्या है कि आपकी यूजफुल और रेलिवेंट आउटपुट निकलती है, which makes you a topper, which helps you to get selected. Books and material की गाइडेंस से क्या होता है कि आपके रिसोर्सेज लिमिटेड रहते हैं, आपकी रिविजन मैक्सिमम रहती है। So that helps you to recall information and solve MCQs as well as write the answers in a very good way. Specific issues की अगर रेजोल्यूशन कोई आपकी करता है, ठीक है, जैसे बच्चा डीमोटिवेट हो जाता है कि किसी रीज़न से मैं पढ़ नहीं पाया, ये प्रॉब्लम आ रही है, मेरा फ्रेंड डिस्टर्ब कर रहा है, मुझे बुक्स नहीं समझ आ रही, मुझे ये नहीं पता लग रहा कि इकोनॉमी मेरा वीक रह गया, इसको मैं कैसे करूँ, राइट। तो उसमें जब आपके स्पेसिफिक इश्यूज कोई मेंटोर उनको एड्रेस करता है तो आप में मोटिवेशन रहती है। जर्नी लंबी है, काले घोड़े इसमें सर्वाइव कर पाते हैं, इसको स्कूल कॉलेज का एग्जाम समझने की गलती ना करना। तो इस लंबी जर्नी में मोटिवेटेड रहोगे तो आगे बढ़ोगे, राइट। इसी के साथ साथ मोटिवेटेड रहोगे तो अपनी पोटेंशियल का भी सही इस्तेमाल कर पाओगे। अलॉन्ग विद दिस फैकल्टी, जब हम, जैसे हम लोग भी क्लास में पढ़ाते हैं, आपने मेरी साहस की सीरीज ज़रूर देख रखी होगी यूट्यूब पर, ठीक है, तो that is quite a limited series. Class में हम और भी ज़्यादा अच्छे से चीज़ों को कवर करते हैं। सो जब भी हम किसी टॉपिक को पढ़ते हैं तो we focus on concepts, the factors behind that a particular issue, the significance of that issue, outcome of that issue, right, and certain way forward अगर किसी चीज़ की कोई प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं। और इन सब चीज़ों को करते हुए एमसीक्यूज और mains answer, they are the sun around which everything will revolve, ठीक है। तो इसमें देखो किसी चीज़ में ना इंटरेस्ट इतना ज़्यादा कई बार हो जाता है कि ऊट पटांग चीज़ें पूछेंगे, ठीक है, ऊट पटांग सवाल आएंगे, राइट। कई बार क्या होता है बच्चे को ना लगता है कि किताब पढ़ के, पॉलिटी पढ़ के ना दे स्टार्ट थिंकिंग दैट हम तो लॉयर्स हो गए हैं अब, ठीक है। और पता लगता है कि जो लोग कोचिंग इवन ऑफलाइन सेंटर्स में भी कई लोग कोचिंग ले रहे हैं ना, वहां पर I fail to understand what is happening in the classes, कि लोगों को मतलब सच में बेसिक फंडामेंटल्स ही हिले हुए हैं, राइट। कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं लिखा ये वो ऐसे वैसे, लेकिन क्या इस पर सवाल बनेगा जो आप चीज़ें पूछ रहे हो कि रीऑर्गेनाइजेशन में स्टेट का प्रायल अप्रूवल लिया जाता है, क्यों नहीं लिया जाता, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ, राइट। ये सवाल कहाँ पर बनेगा उस पर फोकस करना होता है, ठीक है। तो ये जो ट्विस्टेड क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं ना जिनकी रेलिवेंस है ही नहीं पेपर के लिए, इसी के पीछे पढ़कर इसके ऊपर पीएचडी रिसर्च करके सारा बेड़ा गर्क कर देते हैं, पूरा बंटाधार हो जाता है। वो चीज़ नहीं करनी, ठीक है। तो क्लासेस में हमारी अप्रोच एमसीक्यूज और मेंस इनको कैसे सॉल्व करना है इस पर रहती है, तभी हम लिमिटेड टाइम में मैक्सिमम आउटपुट दे पाते हैं। सो हमारा P2I batch new year का सेकंड बैच ये लॉन्च हो चुका है, 17 जैन को इसकी पहली क्लास हुई। शशांक सर ने इसमें ओरिएंटेशन क्लास ली। इसको आप आज भी या थोड़ा लेट अगर आप हो गए हैं तो इसमें अभी एनरोल करते हैं तो ये रिकॉर्डिंग इसकी आपको मिल जाएगी, राइट। एंड लाइव क्लासेस हमारी होती हैं जिसमें आप अपने डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है, इंटरेक्शन होती रहती है, बड़े डिसिप्लिन में क्लासेस होती हैं। ऐसा भी नहीं है कि बहुत सारे मिसक्रिपेंट्स जो हैं क्लास में क्लटर और केओस क्रिएट करके फैकल्टी को पढ़ाने नहीं देते, नो, फैकल्टी बड़े तरीके से क्लास को मैनेज करते हैं। They explain a particular topic, they take a pause, they ask कि कोई डाउट है, कोई गिला शिकवा, कोई question, people ask, it is resolved and we proceed ahead, right. तो इससे घर बैठे बैठे आपको दिल्ली में जो, ठीक है, दिल्ली का ज्ञान जो है वो घर बैठे बैठे आपके पास पहुंच रहा है और काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन हो रही है। सिर्फ क्लास तक बात नहीं रहती, क्लास के साथ साथ आपको क्लास के बाद भी मेंटरशिप मिलती है। तो क्लास के बाद कोई डाउट आया, कोई प्रॉब्लम आई, मेंटर एक डेडिकेटेड पर्सन जिसका नंबर आपके साथ शेयर किया जाएगा, उससे आप बातचीत कर सकते हैं। Along with that daily basis पे एक मेंस का क्वेश्चन हम देते हैं, उस मेंस के क्वेश्चन को आंसर करके आप अपने पोर्टल पर अपलोड करते हैं, उसकी इवैल्यूएशन होती है, आपको फीडबैक मिलता है। तो एक डेली एक्सरसाइज से क्या होता है कि आपको पता लगता रहता है that how you can write good answers, better answers and improve further, right. हर हफ्ते में एक टेस्ट होता है फिफ्टी एमसीक्यूज का, तो स्टैटिक पार्ट और जो इस बैच में आपको करंट अफेयर्स भी मिलते हैं, राइट, एक हफ्ते के करंट अफेयर्स पर भी सवाल आते हैं, वो भी सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। अलॉन्ग विद that prelims के टाइम पर आपको क्रैश कोर्स मिलेगा। ये crash course free of cost इसमें आपको मिल रहा है, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना। उसकी टेस्ट सीरीज, एक कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज भी मिल रही है with 75 sectional, 8 full length test, CSAT की वर्कशॉप्स एंड सीसैट के टेस्ट, राइट। तो उसमें कोई एडिशनल चार्ज नहीं, आपको क्रैश कोर्स भी मिल रहा है। आफ्टर दैट मेंस का advance classes, right, and interview guidance ये भी आपको मिलती है। तो all in all it's quite a nice way जिससे आप अपनी काफ़ी अच्छी इफेक्टिव तैयारी कर सकते हैं। सो दो students, and one more thing, इसमें जो वैलिडिटी है, this validity is thirty months. So today it's seventeenth Jan, right. So seventeenth Jan twenty twenty four, तो थर्टी मंथ्स की वैलिडिटी का मतलब है कि अप्रॉक्सीमेटली सेवनटीन्थ जून ऑफ 2026 तक ये कोर्स आपके पास वैलिड रहेगा। सो इवन 2026 एस्पिरेंट्स के लिए it's quite a nice course, ठीक है, बहुत बढ़िया कोर्स है ये 2026 के कैंडिडेट्स के लिए भी, ठीक है। तो और वन मोर थिंग, 2024 के कैंडिडेट सोच रहे होंगे कि ये हमारे लिए है क्या, आपके लिए भी है। कैसे है फटाफट समझ लो। देखो यार, इसमें फाउंडेशन कोर्स जो मिल रहा है ये तो बिल्कुल बिगिनर के लिए है। अब जो लोग 2024 को अटेम्प्ट करने जा रहे हैं जनवरी में, इफ दे आर बिगिनिंग, तब मैं उनको सलाह दूंगा कि आप अपना टारगेट 2025 का ही रखो फिर, ठीक है। जनवरी तैयारी शुरू करने का टाइम होता है अगले साल के हिसाब से, ठीक है। अगर सेम ईयर में मई या जून में पेपर हो रहा है तो जनवरी में एक्चुअली आपकी रिविजन होनी चाहिए। सो वी आर अज्यूमिंग कि आपकी फाउंडेशन आपने खुद से सेल्फ स्टडी करके प्रिपेयर कर ली है, तो अगर आप इस कोर्स में एनरोल करते हो तो आपको क्रैश कोर्स 2024 का भी मिलेगा। 2024 के क्रैश कोर्स में आपकी वही क्लासेस लगेंगी, टेस्ट होंगे, ठीक है। और अगर आपकी सिलेक्शन हो जाती है प्रीलिम्स में, राइट, तो आपको मेंस के लिए दिल्ली एनसीआर में आने का मौका मिलेगा एडवांस क्लासेस के लिए। अगर मान लो नहीं कोई गड़बड़ हो गई यहाँ पर, तो ऑनलाइन माध्यम से आपकी एडवांस क्लासेस लगेंगी जिस पर आंसर राइटिंग पर फोकस किया जाएगा। सारा सिलेबस हम दोबारा करेंगे और आंसर राइटिंग को ऐसा नरिश करेंगे कि जब भी आपका प्री क्लियर हो, चाहे 2025 का क्लियर हो, you are mains ready and you crack the mains exam, right. Mentorship इसमें रहेगी, अकेले एसआईपी में नहीं रहती, इसमें रहती है, राइट। इंटरव्यू गाइडेंस भी आपको मिलेगी। एंड 2024 के अटेम्प्ट में किसी भी स्टेज पे प्रॉब्लम आती है तो ऑब्वियसली आप 25 का भी दोगे, ऐसा तो है नहीं इतनी मेहनत करके आप पीछे मुंह मोड़ लोगे। तो 2025 का भी आपको क्रैश कोर्स, एडवांस कोर्स और इंटरव्यू गाइडेंस इसमें मिल रही है, right. So 2024 candidates, you are getting two crash courses है by enrolling in this batch, 2024 and 25 का।
ठीक है, मेंस की भी पूरी गाइडेंस, मेंटरशिप, इंटरव्यू गाइडेंस सब कुछ मिल रहा है। So it is quite a value addition material and value addition course for you as well, right. तो पूरा का पूरा सिलेबस फाउंडेशन वाले स्टूडेंट्स जिन्होंने 2025 को टारगेट करना है और बेस से स्टार्ट करना है, तो पॉलिटी से हम शुरू करने जा रहे हैं on eighteenth January and by eighteenth January 2025 society से हम इसको कंक्लूड करेंगे and entire syllabus will be done. उसके बाद प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स होगा, टेस्ट सीरीज होगी, मेंस, मेंस का crash course, test series and your final selection. ठीक है, तो इसमें एनरोल करने के लिए what you have to do, आप studyiq की वेबसाइट पर जा सकते हैं। वेबसाइट पर you have to search for UPSC P2I live English batches, right. ये इंग्लिश और हिंदी में भी अवेलेबल है, राइट। लेट्स से आप इंग्लिश यानी कि बायलिंगुअल, जैसे हमारी ये इंटरेक्शन चल रही है और टेक्स्ट आपको मटेरियल इंग्लिश में मिल रहा है, राइट। तो इस बैच में आप एनरोल करना चाहते हैं, यहाँ पर गए, बाय नाउ पर आपने क्लिक किया, बाय नाउ पर नाउ सी 36,000 का ये कोर्स है, लेकिन आप इस पर एक कोड लगा सकते हैं जिससे आपको काफ़ी डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, 12,000 का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो उसके लिए C S L I V E, ठीक है, सी एस लाइव ये अप्लाई करोगे तो वाला 24,000 में आप इस बेहतरीन कोर्स में एनरोल करके अपनी तैयारी को स्ट्रीमलाइन कर सकते हैं, right. So this course has everything that you need to develop that mindset of a topper, and if you have the mindset of a topper, you will actually prepare like a topper. So इसमें एनरोल कीजिए, डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स में आपके पास लिंक है। कोई भी अगर किसी को समस्या आ रही है तो टेलीग्राम पर you can search C S L I V E, ठीक है, and G R O U P, C S live group आप सर्च करोगे तो यहाँ पर आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। And this is my handle at the rate H E double L double O C H A N D A N, ठीक है, at the rate H E double L double O C H A N D A N, this is my Telegram handle. यहाँ पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि इस सेशन से आपको काफ़ी कुछ एक इन्फॉर्म्ड इंसाइट्स मिली हैं जिसके मदद से आप एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेंगे अपनी तैयारी को लेकर। ठीक है, कोई भी डिसीजन लेना है इन्फॉर्म्ड लेना है, ब्लाइंडली डिसीजन लेने से प्रॉब्लम्स आती हैं। सो आई होप मैं जस्टिस कर पाया जितनी इन्फॉर्मेशन P2I के बारे में थी एंड अदरवाइज भी एक टॉपर की तरह प्रिपेयर करने के लिए वॉट एवर यू नीड उसके बारे में आपके पास अब जानकारी है। Do that, all the best and see you soon in the classes, those who are planning to enroll in P2I. Thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।